Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ap चैप्टर का एग्जाम्पल फर्स्ट। तो अभी तक अगर आप लोगों ने इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं देखी है, आपको नहीं पता चला कि ap क्या होता है, कॉमन डिफरेंस क्या होता है और टर्म्स कैसे फाइंड आउट करते हैं, तो आई सजेस्ट एक बार जरूर वो इंट्रोडक्शन वीडियो देखो, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगी for whole of this chapter. चलिए स्टार्ट करते हैं example first. For the AP three by two, one by two, minus one by two and minus three by two. Write the first term and the common difference. तो हमें एक AP दे रखा है, that is three by two, one by two, minus one by two, minus three by two. तो फिर हमें क्या पूछा गया, हमसे पूछा गया है फर्स्ट टर्म बताओ। तो हमें पता है कि जो सबसे पहले लिखी होती है वो क्या होती है आपकी फर्स्ट टर्म, जिसको हम डिनोट करते हैं ए से। तो ए है आपके पास थ्री बाई टू। अब क्या निकालना है हमें, अब निकालना है कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस क्या होता है, हम क्या करते हैं, हम पहले सभी टर्म्स लिख देते हैं। तो ए है आपके पास, ये सेकेंड टर्म को डिनोट करते हैं ए बाय ए टू से, that is one by two. Third term क्या है, minus one by two. Fourth term क्या है, minus three by two, right. अब हमें निकालना है कॉमन डिफरेंस। तो कॉमन डिफरेंस के लिए हम क्या करेंगे, कोई भी एक टर्म उठाएंगे, उसमें से पहले वाली टर्म को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। जैसे कि A two minus A one, मैंने सेकंड टर्म उठाई, उसमें से पहले वाली टर्म कौन सी बनेगी, फर्स्ट, उसमें से फर्स्ट को माइनस कर रही हूँ मैं, one by two minus three by two, तो ये आ गया माइनस वन। और भी चेक कर लेते हैं, मैं कोई भी और रैंडम टर्म उठा रही हूँ, चाहे ये टर्म उठा रही हूँ, इसमें से पहले वाली टर्म को मैं माइनस कर रही हूँ। ये कौन सी टर्म है, फोर्थ टर्म है। फोर्थ में से पहले वाली टर्म कौन सी होगी, उसके फोर्थ में से थर्ड टर्म को माइनस कर रही हूँ, माइनस थर्ड टर्म क्या है आपके पास, माइनस वन बाई टू, ये हो गया माइनस माइनस प्लस। तो आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पे भी माइनस वन है, यहाँ पे भी माइनस वन है, तो दोनों में क्या है, डिफरेंस कॉमन है। डिफरेंस मतलब कि माइनस और कॉमन मतलब कि दोनों का सेम है। तो common difference that is D कितना है आपके पास, माइनस वन। तो ये निकाल लिया आपने कॉमन डिफरेंस। चलिए अब करते हैं एग्जाम्पल सेकेंड। एग्जाम्पल सेकेंड है, which of the following list of numbers does not form an AP, if they form an AP write the next two terms. हमें ये चार सीरीज दे रखी हैं और हमसे पूछा गया है कि कौन सी ap बनाती है और कौन सी ap नहीं बनाती। ap मतलब arithmetic progression बनाती है, कौन सी नहीं बनाती। जो बनाती है उसकी नेक्स्ट टू टर्म्स निकालो। तो सबसे पहले हम चेक कैसे करते हैं ap, स्टार्ट करते हैं विद फर्स्ट पार्ट।
तो ap चेक करने के लिए हम सबसे पहले लिख लेते हैं फर्स्ट टर्म क्या है। फर्स्ट मतलब जो फर्स्ट नंबर पे लिखी है, सेकंड नंबर पे कौन सी लिखी है। तो इस तरह से हमने लिख लिया इनकी चारों टर्म्स। अब चारों टर्म्स आने के बाद फिर हम क्या करते हैं, कोई भी एक रैंडम टर्म उठाएंगे, चाहे मान लो मैंने ये टर्म उठाई, इस टर्म में से पहले वाली टर्म को क्या कर दूंगी मैं, माइनस कर दूंगी। कौन सी टर्म है, थर्ड टर्म है, तो ए थ्री माइनस उससे पहले वाली टर्म कौन सी होगी, ए टू, ये हो गया sixteen minus ten that is six. अब कोई भी रैंडम टर्म उठा लो, अब चाहे ये उठा लो, ये वाली कौन सी है, फोर्थ। फोर्थ में से क्या करेंगे हम, पहले वाली टर्म क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो पहले वाली कौन सी होगी, थर्ड टर्म, ये भी आ गया आपका सिक्स। दो तो मैंने चेक कर लिए, अब अगर आप लोगों की मर्जी है तो कोई और भी आप चेक कर सकते हो, जैसे कि सेकंड में से आप फर्स्ट वाली को माइनस करके चेक कर सकते हो। तो सेकंड में से पहले वाली माइनस करेंगे तो यानी कि फर्स्ट टेन माइनस फोर सिक्स। तो आप देख सकते होगे कि तीनों का जो डिफरेंस है वो सेम है, यानी कि कॉमन डिफरेंस सेम है। तो कॉमन डिफरेंस को हम किससे डिनोट करते हैं, डी से। तो डी कितना आया आपका, सिक्स आया है। तो yes it forms an AP. जिसका कॉमन डिफरेंस सेम आ जाए तो वो क्या करते हैं, ap फॉर्म करते हैं। अब ap फॉर्म तो कर लिया, अब उन्होंने बोला अगर वो फॉर्म करते हैं तो नेक्स्ट टू टर्म्स बताओ। चार टर्म्स तो बताई हुई है, हमें कौन सी निकालनी है, फिफ्थ टर्म निकालनी है और सिक्स टर्म निकालनी है। तो फिफ्थ और सिक्स के लिए मैंने इंट्रोडक्शन में एक फॉर्मूला डिराइव करके आपको बताया था कैसे करते हैं। अगर आपको फिफ्थ टर्म निकालनी है, हम क्या करते हैं, फर्स्ट टर्म प्लस जो नंबर यहाँ पे निकालना होता है, जो टर्म आपको निकालनी होती है उसमें से एक कम करके, जैसे कि फाइव है तो एक कम कर दिया दैट इज फोर, मल्टीप्लाई क्या हो जाता है, दैट इज कॉमन डिफरेंस। तो इसको अंदर सॉल्व करते हैं। ए क्या होगा आपका, फोर है, ए मतलब कि फर्स्ट टर्म, फोर मल्टीप्लाई डी क्या है, कॉमन डिफरेंस दैट इज सिक्स। तो नेक्स्ट टर्म यानी कि फिफ्थ टर्म आ गई आपके पास twenty eight. सिमिलरली सिक्स टर्म निकालने के लिए हम क्या करेंगे, वही फॉर्मूला यूज़ करेंगे कि फर्स्ट टर्म में प्लस कर देंगे क्या, जो भी यहाँ नंबर लिखा है उसमें से एक कम, फाइव, और मल्टीप्लाई क्या कर देते हैं, डी कर देते हैं। तो इसको करते हैं सॉल्व। ये हो गया आपके पास फोर प्लस फाइव मल्टीप्लाई डी कितना है आपके पास, सिक्स। तो सिक्स टर्म कितनी आ गई आपके पास, थर्टी फोर। ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट। नेक्स्ट करते हैं, तो ये नेक्स्ट पार्ट दे रखा है, इसके लिए मैं टर्म्स लिख लेती हूँ, A one, A two, A three, A four. ये है first term, second term, third term, fourth term. तो अब हमें मुझे चेक करना है कि क्या ये ap में है या नहीं है। तो हम क्या करते हैं, रैंडमली कोई भी टर्म उठाएंगे और उसमें से पहले वाली टर्म को क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो मैंने फोर्थ टर्म में से माइनस कर रही हूँ थर्ड टर्म, तो फोर्थ टर्म है माइनस फाइव, ये माइनस फॉर्मूले वाला थ्री, थ्री की वैल्यू क्या है माइनस थ्री, तो ये कितना हो जाएगा, ये आ गया माइनस टू। अब सिमिलरली कोई भी एक रैंडम टर्म उठा लो, ये उठा लो, इसमें से माइनस कर लो पहले वाली टर्म, ये कौन सी है सेकंड, सेकंड में से फर्स्ट टर्म माइनस कर देंगे, ये भी आ गया टू। सिमिलरली आप एक और टर्म भी उठा सकते हो, इसमें से इसको माइनस करके चेक करेंगे तो क्या ये सबका कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है। तो यहाँ पर भी जो माइनस करके आया माइनस टू आया, यहाँ पर भी जो माइनस करके आया वो भी माइनस टू आया, यानी कि दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या है सेम। तो दोनों का डिफरेंस सेम है, यानी कि कॉमन डिफरेंस कितना हो गया माइनस टू। तो क्या लिखेंगे, yes it forms an AP. तो अगर क्वेश्चन में क्या था, अगर वो ap बनाता है तो हमें क्या करना है, नेक्स्ट टू टर्म्स निकालनी है। फोर तक तो हमें दे रखी है, तो हमें फिफ्थ टर्म भी निकालनी है और हमें सिक्स टर्म भी निकालनी है। तो फिफ्थ और सिक्स कैसे निकालते हैं, जैसे कि फिफ्थ निकालनी है तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट टर्म में क्या ऐड करते हैं, जो टर्म निकालनी होती है उसमें से एक माइनस करके फोर इंटू डिफरेंस कर देते हैं। तो क्या हो गया आपके पास, फर्स्ट टर्म है कितनी, वन प्लस फोर इंटू डिफरेंस कितना आया आपके पास माइनस टू, तो ए फाइव कितना आ गया आपके पास माइनस सेवन। तो अब नेक्स्ट टर्म क्या होगी, ए सिक्स, ए सिक्स को भी कैसे लिखेंगे, ए प्लस इसमें से एक चीज़ माइनस करी तो फाइव इंटू डी, फॉर्मूला बन गया आपके पास। ये इस फॉर्मूले की जो डेरिवेशन है कि ये फॉर्मूला आया कहाँ से है, ये चीज़ मैंने इंट्रोडक्शन वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की हुई है। अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा तो आई सजेस्ट उसको एक बार जरूर देखें, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो चलिए ए की वैल्यू पुट करते हैं। ए क्या है one plus five into D, D क्या है माइनस टू, ये हो गया माइनस नाइन, तो ए सिक्स आ गया माइनस नाइन। तो आप यहाँ देख सकते होगे माइनस फाइव से मुझे नेक्स्ट में जंप करना है तो मुझे क्या होगा माइनस सेवन, माइनस सेवन से नेक्स्ट पे जंप करना है तो क्या आएगा माइनस नाइन आएगा। तो ये है फिफ्थ और सिक्स टर्म। चलिए अब करते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट का ये सीरीज दे रखी है, इसमें ये क्या है आपका A one, A two, A three, A four. तो अब हम कैसे चेक करेंगे कि ap में है या नहीं है, तो हम चेक करते हैं कॉमन डिफरेंस से। कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं, कोई भी एक रैंडम टर्म उठा लो, उसमें से प्रीवियस टर्म क्या करते हैं हम माइनस करके चेक करते हैं। तो अब यहाँ पर मैंने चाहे मान लो मैंने क्या उठा ली है, फोर्थ टर्म उठा ली है, तो A four minus A three करके चेक करते हैं। Two, two minus A three, A three कितना है माइनस टू, ये हो गया two plus two that is four. अब क्या कर रही हूँ मैं, कोई और रैंडम टर्म उठा लेती हूँ, जैसे कि ए थ्री उठा ली, तो ए थ्री में से माइनस कर दिया ए टू, तो पहले वाली टर्म उसमें से माइनस करते हैं, तो माइनस टू माइनस टू ये हो गया माइनस फोर। क्या फोर और माइनस फोर सेम है? नो।
फोर अलग है और माइनस फोर अलग है, यानी कि इनको माइनस करके जो डिफरेंस आया है वो कॉमन नहीं आया। तो क्या लिखेंगे? No it does not form an AP. Common difference same नहीं है तो वो ap फॉर्म नहीं करते। चलिए अब करते हैं फोर्थ पार्ट। तो फोर्थ पार्ट के लिए आपको ये सीरीज दे रखी है, ये है first term, second term, third term, fourth, fifth, six term, seventh, eighth, ninth term, इतनी सारी टर्म्स दे रखी हैं। तो हमें चेक करने कि क्या ये ap में है या नहीं है। तो हम क्या क्या करेंगे, रैंडमली कोई भी टर्म उठाएंगे, उससे प्रीवियस वाली को चेक करके देखेंगे क्या डिफरेंस सेम आ रहा है। तो मैं उठा लेती हूँ ये first, second, third, fourth, fourth term उठा लेती हूँ। फोर्थ में से क्या माइनस करूँगी, पहले वाली टर्म माइनस करूँगी। तो फोर्थ में से थर्ड टर्म माइनस करके चेक करती हूँ कि क्या डिफरेंस आता है। तो टू माइनस वन इज़ वन। अब नेक्स्ट कोई और टर्म उठा लेते हैं, टू और ये, ये कौन सी टर्म होगी, one two three four five, five में से हम माइनस करते हैं पहले वाली टर्म, वो कौन सी होगी, फोर्थ टर्म। फिफ्थ है आपके पास टू और फोर्थ टर्म है आपके पास टू, तो टू माइनस टू इज ज़ीरो। तो क्या वन और ज़ीरो सेम है? सेम नहीं है, तो मतलब कि इसका कॉमन डिफरेंस सेम नहीं आया। तो क्या आंसर लिखेंगे, no it does not form an AP. और वैसे भी आप देखकर पता कर सकते हो कि three minus two is one, but three minus three is zero. Similarly two minus one is one, but one minus one is zero. तो यानी कि वन ज़ीरो वन ज़ीरो इस तरह का कॉमन डिफरेंस आ रहा है। तो वो उसको तो हम कॉमन डिफरेंस कह ही नहीं सकते क्योंकि डिफरेंस आपका कॉमन नहीं आ रहा, डिफरेंस आपका सेम नहीं आ रहा, तो दैट मीन्स ये आपका ap फॉर्म नहीं करता। So thank you, that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे एक्सरसाइज 5.1। Thank you.